नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सामान्य अध्ययन यानी कि Gk GS के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन की हमारी सीरीज चल रही है, तो इस क्वेश्चन सीरीज का हम दसवां पार्ट लेकर आए हैं। और इस वीडियो लेक्चर में हमने वही क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं और परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, और इन क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, जीआई टैग की समय सीमा क्या होती है? तो दोस्तों जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनते हैं सभी को समझाऊंगा। तो जो जीआई टैग है ना, इसकी समय सीमा दस वर्ष होती है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। जीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडेक्स। इसको हिंदी में बोलते हैं भौगोलिक संकेत, ठीक है, याद रखेंगे। और देखिए जो एक जीआई टैग होता है ना, ये 10 साल की प्रारंभिक अवधि के लिए दिया जाता है, जिसे 10 साल बाद नवीनीकृत यानी कि रिन्यू किया जाता है, ठीक है। और यदि पूछा जाए कि जो जीआई टैग है इसकी इंडिया में शुरुआत कब से हुई, तो जीआई टैग की शुरुआत हुई थी भारत में 2003 से, ठीक है। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो पहला जीआई टैग था वो किस प्रोडक्ट को दिया गया था, तो पहला जो जीआई टैग है ये दार्जिलिंग की चाय को दिया जा, दिया गया था। दार्जिलिंग की चाय बहुत ही फेमस है, ठीक है, पश्चिम बंगाल में है। और दार्जिलिंग की चाय को पहला जीआई टैग दिया गया था। कब दिया गया था? तो 2004 में दिया गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से इतने फैक्ट आपको याद रखना है। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? अच्छा क्वेश्चन है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ के पहले महासचिव थे त्रिगवेली। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। ये त्रिगवेली किस देश से थे, ये क्वेश्चन भी बनता है। तो ये त्रिगवेली जो है ये नॉर्वे देश से थे, ठीक है। जो संयुक्त राष्ट्र संघ है ना, इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं यूएनओ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। कब? 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। इसलिए हर साल 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क अमेरिका में। तो इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर कर दें। मोटिवेशन से क्या मिलता है, आप वीडियो को लाइक करते हैं हमें मोटिवेशन मिलता है, और ज़्यादा लाइक आते हैं तो और मेहनत करने का मन करता है और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाने का मन करता है। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो जो यूएनओ के महासचिव होते हैं इनकी नियुक्ति की जाती है सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा के द्वारा। किसकी सिफारिश पर? सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा के द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति की जाती है।
और कितने साल के लिए की जाती है? तो पाँच साल के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश का तवांग जिला क्यों प्रसिद्ध है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए ये जो तवांग जिला है ना, भारत के सबसे बड़े बौद्ध मठ के लिए प्रसिद्ध है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जो भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ है ना, उस मठ का नाम है तवांग मठ। भारत के सबसे बड़े बौद्ध मठ का क्या नाम है? तवांग मठ, जो कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में स्थित है। ठीक है, तो ये जो तवांग जिला है भारत के सबसे बड़े बौद्ध मठ के लिए फेमस है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोमोस और डाइमोस किस ग्रह के प्राकृतिक उपग्रह हैं? तो ये जो फोमोस और डाइमोस है ना, ये मंगल के उपग्रह हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए ये जो मंगल के उपग्रह हैं फोबोस और डाइमोस, तो यहाँ से जो डाइमोस है ना, ये संपूर्ण सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि संपूर्ण सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है, तो डाइमोस है। किस ग्रह का है? तो मंगल का है। ठीक है, ये तो सबसे छोटा है। यदि क्वेश्चन पूछा जाए कि संपूर्ण सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, उपग्रह की बात हो रही है, तो संपूर्ण सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है, इसका नाम है गैनीमेड उपग्रह। और ये किस ग्रह का है? तो ये बृहस्पति ग्रह का है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, ये परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है? तो बंटवारे का पुत्र जो है ये कांडला बंदरगाह को कहा जाता है। किसको? कांडला बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है। और ये कांडला बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये जो कांडला बंदरगाह है ना, ये गुजरात में स्थित है। ठीक है, इसका निर्माण कब हुआ था? तो इसका निर्माण जो है 1950 में हुआ था। कब? 1950 में हुआ था। नंबर सात क्वेश्चन है, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बोल सकते हैं आप। कॉकरोच के रक्त का रंग सफ़ेद किस कारण से होता है? तो सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है, यहीं से क्वेश्चन बनता है कि कॉकरोच के जो रक्त का रंग है वो कैसा होता है? सफ़ेद होता है। तो ये सफ़ेद किस कारण से होता है? हिम्पोलिम्फ के कारण होता है। किसके कारण? हिम्पोलिम्फ के कारण। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए नंबर ए पे लिखा है हीमोग्लोबिन। तो जो हीमोग्लोबिन है ना, हीमोग्लोबिन के कारण मनुष्य के रक्त का रंग जो है लाल होता है, आप लोग जानते होंगे, पढ़ा भी होगा। यहाँ पे लिखा है बिलीरुबिन, ये इंपॉर्टेंट है। तो जो बिलीरुबिन है ना, बिलीरुबिन के कारण प्लाज्मा का रंग हल्का पीला होता है। आपको याद रखना है प्लाज्मा का रंग कैसा होता है? हल्का पीला होता है। ठीक है, हल्का पीला क्यों होता है? तो बिलीरुबिन के कारण। और मनुष्य के रक्त का रंग कैसा होता है? लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण। और जो कॉकरोच है इसके रक्त का रंग सफ़ेद होता है हिम्पोलिम्फ के कारण। तो ये कुछ फैक्ट हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, और जो फैक्ट है ना अपने आप में एक क्वेश्चन है, तो सारे फैक्टों को आप याद रखेंगे। देखिए कहने के लिए तो मैं 25 क्वेश्चन आपको करवाता हूँ, लेकिन मैं आपको 100 से ज़्यादा फैक्ट बताता हूँ और सारे फैक्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्वघोष किसका दरबारी कवि था? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो अश्वघोष है ना, ये राजा कनिष्क का दरबारी कवि था। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सी हो जाएगा। अश्वघोष ने एक फेमस ग्रंथ की रचना की थी। उस ग्रंथ का नाम क्या था? उस ग्रंथ का नाम था बुद्ध चरितम, ठीक है। और ये जो ग्रंथ है ना, इसमें गौतम बुद्ध के जीवन चरित्र का वर्णन किया गया है, तो आप इसको भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीसी की संख्या किस यंत्र के द्वारा ज्ञात की जाती है? तो आरबीसी की संख्या ज्ञात की जाती है हेमोसाइटोमीटर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नंबर बी पे लिखा है स्फिग्मोमैनोमीटर, तो ये भी इंपॉर्टेंट यंत्र है। तो इसके माध्यम से क्या मापते हैं? तो ब्लड प्रेशर यानी कि जो रक्तदाब होता है वो स्फिग्मोमैनोमीटर के माध्यम से ज्ञात करते हैं। नंबर दस क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में सर्वाधिक महत्वपूर्ण या फिर प्रमाणित स्रोत जो है ये भूकंप विज्ञान है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण, इसको हम एनजीटी बोलते हैं। तो राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय जो है ये न्यू दिल्ली में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो एनजीटी है ना दोस्तों, इसका फुल फॉर्म यदि पूछा जाए तो इसका फुल फॉर्म है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है। इसको हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण। इसकी स्थापना 2010 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली में स्थित है। देखिए इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं, इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं, ये भी पूछे जाते हैं। तो भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई, ये जो हैं एनजीटी के चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं, इनको आप याद रखेंगे। और जो एनजीटी है इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित रखना, ठीक है, एवं पर्यावरण संबंधी मुद्दों को तेजी से निपटाना। जो एनजीटी है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि एनजीटी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो एनजीटी के अध्यक्ष की नियुक्ति केंद्र सरकार करती है। किसके परामर्श पर? तो जो भारत के चीफ जस्टिस होते हैं उनके परामर्श पर केंद्र सरकार द्वारा एनजीटी के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है, ठीक है। और देखिए हमारा जो भारत देश है ना, भारत देश एनजीटी की स्थापना करने वाला पहला विकासशील देश है, ठीक है। भारत एनजीटी की स्थापना करने वाला पहला विकासशील देश है। अब यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए आपसे बनेगा, क्योंकि यहाँ से इतने ही फैक्ट पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकेल और लोहा पृथ्वी के किस हिस्से में पाए जाते हैं? तो जो निकेल और लोहा है ना, ये पृथ्वी की कोर परत में पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। मैं आपको समझा देता हूँ, जो कोर परत है ना, ये पृथ्वी की सबसे आंतरिक या फिर तीसरी परत होती है, ठीक है। पृथ्वी की तीन परत होती है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। तो ये जो तीसरी परत है इसमें निकेल और लोहा की प्रधानता होती है, मैं आपको बता दूं।
देखिए इस कोर में जो है एन आई और एफ ई, एन आई मतलब होता है निकल और एफ ई मतलब होता है फेरस। फेरस को हम लोहा भी बोलते हैं। तो इसमें एन आई और फेरस की प्रधानता होती है, इसलिए जो कोर परत है ना, ये तीसरे नंबर की परत, इसको नीफे के नाम से भी जाना जाता है। यदि क्वेश्चन पूछा जाए कि पृथ्वी की किस परत को नीफे कहा जाता है, तो ये कोर को ही कहा जाता है। तो इतने फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले, देख लेते हैं। प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किया था मधुसूदन दत्ता ने। किसने? मधुसूदन दत्ता ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए जो नील दर्पण है ना, एक बंगाली नाटक है जिसे दीन बंधु मित्रा ने लिखा था। किसने लिखा था? तो ये जो नील दर्पण नाटक है ना, इसको दीन बंधु मित्रा के द्वारा लिखा गया था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो किसने लिखा था? नील दर्पण नाटक को दीन बंधु मित्रा ने लिखा था और इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था मधुसूदन दत्ता ने। ठीक है, और इसका प्रकाशन कब किया गया था? तो इसका प्रकाशन जो है 1860 में किया गया था और ढाका में किया गया था इसका प्रकाशन। अब देखिए ये इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है, मैं इस पर क्यों बार बार फोर्स कर रहा हूँ, क्योंकि जो बंगाल में नील विद्रोह हुआ था वो इसी के कारण हुआ था। इस नाटक में जो है, जो किसान नील की खेती करते थे, तो उसी बारे में लिखा गया है कि अंग्रेज किसानों पर किस प्रकार से अत्याचार करते थे, और यही नाटक जो है बंगाल में नील विद्रोह का प्रमुख कारण है। इसलिए इसके राइटर कौन है? दीनबंधु मित्रा, और इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था मधुसूदन दत्ता ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर चौदह क्वेश्चन है, भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है राजा राम मोहन राय को। किसको? राजा राम मोहन राय को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो राजा राम मोहन राय हैं, इनसे कई फैक्ट पूछे जाते हैं। सबसे पहले पूछा जाता है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। कब की थी? 1828 में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। और कब की थी? 1815 में की थी। ठीक है, और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत मैं आपको बता चुका हूँ किसको कहा जाता है, राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। और पूछा जाए कि आधुनिक भारत का जनक किसको कहा जाता है, तो वो भी राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। देखिए जो सती प्रथा हुई थी ना, तो सती प्रथा को समाप्त करने में राजा राम मोहन राय की महत्वपूर्ण भूमिका थी। एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो राजा राम मोहन राय है ना, इनको राजा की उपाधि किसने दी? तो जो अकबर द्वितीय था, ठीक है, जो अकबर द्वितीय था, इसने जो है राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। तो इतने फैक्ट हैं, सभी फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं और आपको याद रखना है।
नंबर पंद्रह क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष अपने कास्टिंग वोट का प्रयोग कब कर सकता है? तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यही रखना, याद रखना है कि कास्टिंग वोट का प्रयोग कौन कर सकता है, तो लोकसभा अध्यक्ष कर सकता है। कास्टिंग वोट को हम निर्णायक मत भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? निर्णायक मत भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये कास्टिंग वोट का प्रयोग कब कर सकता है लोकसभा अध्यक्ष? जब वोट बराबर हो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए जो आर्टिकल हंड्रेड वन है ना, इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि लोकसभा अध्यक्ष अपने निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है, लेकिन कब कर सकता है? जब किसी विषय में हुए मतदान बराबर हों, ठीक है। तो आपको याद रखना है इतनी बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सोलह क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और जो भारतीय राष्ट्रीय एकता परिषद है ना, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इकसठ में। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है इसकी स्थापना की थी। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? जो तत्कालीन प्रधानमंत्री है वही इसका अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। विश्व जल दिवस की शुरुआत कब से हुई थी? तो उन्नीस सौ बानवे से जो है विश्व जल दिवस की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 18 क्वेश्चन है, कोपुली जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन हो सकता है। तो ये जो कोपुली जल विद्युत परियोजना है ये असम राज्य में स्थित है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कोपुली नदी पर ही बनी है। कौन सी नदी पर? कोपुली नदी पर बनी है। और इसकी जो विद्युत जो उत्पादन क्षमता है ये 275 मेगावाट है। कितनी? 275 मेगावाट जो है इसकी उत्पादन क्षमता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 19 क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में आपातकालीन प्रावधान किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो हमारे संविधान में आपातकालीन प्रावधान जो हैं ये जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं कि जो आपात उपबंध है इसका वर्णन कहाँ किया गया है? तो इसका वर्णन किया गया है हमारे संविधान के भाग 18 में, ठीक है। भाग 18 में इसका वर्णन किया गया है। और जो आपात उपबंध हैं उनको मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहले कौन सा भाग है? सबसे पहले है राष्ट्रीय आपात, ठीक है। और राष्ट्रीय आपात का वर्णन कहाँ पर किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में। कहाँ पर? अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात का वर्णन किया गया है। दूसरा है राष्ट्रपति शासन। तो राष्ट्रपति शासन जो है इसका वर्णन किया गया है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में। कहाँ पर? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन का वर्णन किया गया है। दूसरा है वित्तीय आपात, और वित्तीय आपात का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपात का वर्णन किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दिल्ली में कोई मैच सुबह दस बजे शुरू हो रहा है तो लंदन में उसे दर्शक किस समय देखेंगे? तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो लंदन में दर्शक उसको सुबह के साढ़े चार बजे देखेंगे। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ऐसा क्यों? देखिए, जो भारत का मानक समय है ये इंग्लैंड के जीएमटी से जीएमटी से यानी कि ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटे आगे है। कितने घंटे आगे है? साढ़े पाँच घंटे आगे है। या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि जो इंग्लैंड का जीएमटी है ये भारत के मानक समय से साढ़े पाँच घंटे पीछे है। तो यदि क्वेश्चन आपसे पूछा जाता कि इंग्लैंड में सुबह के साढ़े चार बजे मैच हो रहा है तो वो दिल्ली में यानी कि भारत में कितने बजे देखा जाएगा? तो वो साढ़े सुबह के दस बजे देखा जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें हम जो है साढ़े पाँच प्लस कर देंगे, क्योंकि हम जो है साढ़े पाँच घंटे आगे हैं। और इंग्लैंड कितने घंटे पीछे है? साढ़े पाँच घंटे पीछे है। तो यदि इंग्लैंड का पूछा जाए तो हम पीछे कर देंगे, इंडिया का पूछा जाए तो हम आगे कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर इक्कीस क्वेश्चन है, रक्त एवं लोह नीति किसकी देन है? तो जो रक्त और लोह नीति है ये बिस्मार्क की देन है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है किसकी देन है? ये बिस्मार्क की देन है। बिस्मार्क कौन था? तो जर्मनी का एक शक्तिशाली राजनेता था और इसी ने जर्मनी का एकीकरण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर बाईस क्वेश्चन है, सौंदर्य विटामिन किसे कहा जाता है? तो सौंदर्य विटामिन कहा जाता है विटामिन ई को। विटामिन ई को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है क्योंकि विटामिन ई बालों एवं त्वचा को सुंदर बनाए रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? तो जो सोपान खेती होती है ये पहाड़ों के ढलानों पर की जाती है। कहाँ पर? पहाड़ों के ढलानों पर की जाती है सोपान कृषि। तो ए ऑप्शन से हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में सोपान कृषि सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है? तो सबसे ज़्यादा जो सोपान कृषि है ये हिमाचल प्रदेश में होती है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जो पूर्वोत्तर, जितने भी पूर्वोत्तर राज्य हैं सभी में होती है, लेकिन हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर चौबीस क्वेश्चन है, क्षिप्रा किसकी सहायक नदी है? तो जो क्षिप्रा है ये चंबल की सहायक नदी है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो उज्जैन है ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो जो उज्जैन है ये क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जो सार्क का मुख्यालय है ना दोस्तों, ये नेपाल की राजधानी काठमांडू में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अब सार्क का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation. ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? हिंदी में इसको बोलते हैं दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। हेडक्वार्टर मैं आपको बता चुका हूं कि नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। और पूछा जाता है कि सार्क में सदस्य देशों की संख्या कितनी है, तो इसमें सदस्य देशों की संख्या कितनी है? आठ है। तो इतने फैक्ट, इतनी बातें आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी के लिए लोकसभा की सर्वाधिक सीटें किस प्रदेश में आरक्षित हैं?
आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं। यदि आप चाहें तो लोकसभा के बारे में, लोकसभा सीटों के बारे में डिटेल लिख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें और अपने स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि इसी प्रकार के जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।